नमस्कार, मैं आपके साथ रोहित। पंजाब किंग्स और आज सनराइजर्स हैदराबाद के बीच एक मुकाबला हुआ। ये मैच शारजाह में खेला गया। उम्मीद थी कि बड़ा स्कोर बनेगा, लेकिन मैच बहुत ही लो स्कोर का हुआ। पंजाब किंग्स ने केवल 125 रन बनाए, लेकिन इस मैच में उन्होंने एक शानदार जीत आखिरकार दर्ज कर ली। तो इस जीत में पंजाब के ऐसे कौन से पांच सबसे मेन पॉइंट्स रहे, उस पर हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहला, शानदार शमी। मोहम्मद शमी ने जिस तरीके से छोटे लक्ष्य का बचाव करते हुए गेंदबाजी की है वो काबिल तारीफ रहा है। उन्होंने चार ओवर गेंदबाजी की, एक मेडन फेंकते हुए चौदह रन दिए और दो सफलताएं हासिल की। मतलब आप समझ सकते हैं कि किस कदर उन्होंने आज सनराइजर्स हैदराबाद के गेंदबाजों को, बल्लेबाजों को परेशान किया है। तो मोहम्मद शमी का फॉर्म जहां, अ, पंजाब किंग्स के लिए खुशखबरी लेकर आया है, तो वहीं इस मैच में उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन करके ये बता दिया है कि पंजाब किंग्स हार मानने वाला नहीं है। तो ये पहला बड़ा कारण रहा जिसकी वजह से पंजाब किंग्स को इस मुकाबले में छोटे लक्ष्य बनाने के बावजूद भी शानदार जीत मिली। वहीं अगर दूसरे बड़े कारण पर बात करें तो रवि बिश्नोई की शानदार वापसी और शानदार तरीके से रवि बिश्नोई चमके हैं। दरअसल वो इस सीजन में पहला मैच खेलने उतरे और बेहतरीन तरीके से गेंदबाजी की। चार ओवर की गेंदबाजी में रवि बिश्नोई ने तीन विकेट चटकाए। तो आप समझ सकते हैं कि जब आपकी टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 125 रन बनाए हों और आपके मेन बॉलर, अ, मोहम्मद शमी ने दो विकेट एक मेडन डालते हुए निकाले हों, तो अगर उनका साथ रवि बिश्नोई इस तरीके से देते हैं तो आप निश्चित तौर पर कहेंगे कि रवि बिश्नोई ने इस जीत में अहम भूमिका निभाई है और राहुल की टीम की उम्मीदें पूरी तरीके से एक बार फिर से जगा दी हैं। तो ये दूसरा बड़ा कारण रहा पंजाब किंग्स की जीत का। अगर तीसरे कारण पर बात करेंगे तो अर्शदीप का एक बार फिर से बेहतरीन प्रदर्शन। हम यहां पर यह कहेंगे कि अर्शदीप ने बहुत कुछ ज्यादा आज खास नहीं किया, लेकिन यह कहना गलत नहीं होगा कि अर्शदीप ने इस मैच में आज एक बार फिर से अच्छी गेंदबाजी की। हालांकि उन्होंने आज पिछले मैच की तरह पांच विकेट तो नहीं चटकाए या तीन विकेट तो नहीं चटकाए, लेकिन उन्होंने बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की, रन कम दिए और उन्होंने, अ, SRH के बल्लेबाजों को बांधे रखा। एक विकेट चटकाया और बहुत ही कम रन दिए अपने चार ओवर की गेंदबाजी में। तो अर्शदीप एक ऐसे बॉलर रहे जिन्होंने रवि बिश्नोई और मोहम्मद शमी ने का, का बेहतरीन तरीके से साथ दिया और इस छोटे लक्ष्य का बचाव कर लिया। तो ये तीसरा बड़ा कारण रहा पंजाब किंग्स की जीत का।
वहीं चौथे कारण की बात करेंगे तो हरप्रीत बरार का बेहतरीन और शानदार खेल। दरअसल जब एक तरफ से लगातार विकेट गिर रहे थे पंजाब किंग्स के, तो हरप्रीत बरार ने अंतिम में आकर बहुत ही शानदार तरीके से रन बनाए। बहुत तेजी से तो नहीं बनाए, लेकिन 100 की औसत से बनाए, लेकिन उन्होंने बहुत शानदार 18 रन बनाए, जो कि टीम के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित हुए। एक समय ऐसा लग रहा था कि 100 के आसपास ये टीम सिमट जाएगी, लेकिन हरप्रीत बरार ने ऐसा नहीं होने दिया और उन्होंने टीम का स्कोर 125 रन पहुंचा दिया। उन्होंने शानदार तरीके से 18 रन बनाए, उसके बाद गेंदबाजी भी की, विकेट नहीं ली, लेकिन किफ़ायती गेंदबाजी उन्होंने की। तो ये चौथा कारण रहा जिसकी वजह से पंजाब किंग्स को इस मैच में अच्छी और बेहतर जीत मिली है। वहीं अगर पांचवें कारण पर बात करेंगे, वहीं अगर पांचवें कारण की बात करेंगे तो उसमें नाम आएगा एडम मार्करम और kl rahul का। दरअसल इन दोनों खिलाड़ियों ने इस छोटे मैच में जहां पर रन नहीं बने उन्होंने अहम योगदान दिया। kl rahul ने 21 रन बनाए तो मार्करम ने 27 रनों का योगदान दिया। तो आप समझ सकते हैं कि जब आपके टीम के 125 रन बने हों और दो बल्लेबाजों ने मिलकर लगभग 50 रन बना दिए हों तो आप उनको जीत के कारण में जरूर रखेंगे। बहुत बड़ी पारियां नहीं खेली, बहुत तेज पारियां दोनों ने नहीं खेली, लेकिन मौके और नज़ाकत को देखते हुए उन्होंने एक अच्छा प्रदर्शन किया और टीम ने जो 125 का स्कोर खड़ा किया उसमें इनका बहुत बड़ा योगदान रहा। तो ये पांचवा कारण रहा जिसकी वजह से पंजाब किंग्स को जीत मिले। इस जीत के साथ ही पंजाब किंग्स अब एक बार फिर से जीवंत हो चुका है और पिछले मैच के हार का गम भुलाकर वो फिर से प्लेऑफ की लड़ाई में अब खड़े हो चुके हैं। बहरहाल आपको क्या लगता है पंजाब किंग्स की जीत के कारण आपके हिसाब से क्या रहे, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।